Hi everyone, welcome to my channel. I am Simran Sahni. तो ऑल the class twelfth वाले मेरे प्यारे भाई बहन, हर बच्चा क्लास ट्वेल्थ का, आज हम पढ़ेंगे अपने विस्तास बुक के ना मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो विस्तास बुक से एग्जाम में ढेर सारे पूछा जाएगा आपसे, ये नहीं बस फ्लेमिंगो पढ़ते रहो, तो विस्तास भी अच्छे से पढ़नी है। और आज विस्तास के भयंकर बेहतरीन चैप्टरों के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम देखने वाले हैं। तो जैसे फ्लेमिंगो के कवर कराया, विस्तास के करेंगे। ये वो क्वेश्चन है जो तुम्हें बोर्ड एग्जाम में ज़रूर दिखाई देंगे, क्योंकि लास्ट ईयर्स में जो भी क्वेश्चन मैंने ज़्यादातर बताए हैं वो आपके सीनियर स्टूडेंट्स को उन्होंने बहुत हेल्प करा है। भाई इतना पेपर देके ना, मेरे चैनल पर दो शॉर्ट्स भी हैं, उन्हें जाके देखना। ऐसा हुआ है कि ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर सीरीज के क्वेश्चन डायरेक्ट बोर्ड एग्जाम में दिखे हैं।
करे अब की बार भी
ज़रूर ऐसा हो, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं आपको बताऊं और आपका पेपर भी बहुत बढ़िया सा हो, तो उसके लिए सबसे पहले हमें इन सभी क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ना होगा। तो guys without wasting any time let's start with the chapter number one, the third level के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। ये क्वेश्चन कराने का बेसिक क्या है, क्योंकि ये है आपके बेस क्वेश्चन। ये वो क्वेश्चन है जो आपके चैप्टर के हर कोने में से मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट से उठाए गए हैं और आपको दिखाए गए हैं, जिससे आपको समझ में आ जाए कि ऐसे करना है आपको आंसर फॉर्मेशन। तो कोई भी क्वेश्चन आ जाए एग्जाम में, आपको आंसर राइटिंग आ जाएगी इन क्वेश्चंस को देख के, और इंपॉर्टेंट तो कवर हो ही रहा है। तो चलो स्टार्ट करते हैं हम थर्ड लेवल के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो पहला क्वेश्चन है, how does Charlie describe himself. तो यहाँ से चार्ली का डिस्क्रिप्शन तुम्हें पता चलेगा। अब थर्ड लेवल का कोई भी क्वेश्चन आया ना भाई साहब, तो पहले चार्ली को डिस्क्राइब करना है ऐसे, फिर आंसर कर सकते हो आप, ठीक है। तो चार्ली डिस्क्राइब हिमसेल्फ, चार्ली कहता है मैं कौन हूँ, मैं तो एक ऑर्डिनरी गाय हूँ, मैं तो आम आदमी हूँ सबकी तरह, थर्टी वन ईयर्स ओल्ड का हूँ। He wore a tan gabardine suit, और मैं पहन के रखता हूँ, क्या पहनता था चार्ली, टैन यानी कि मटेला से रंग का, ब्राउनिश से कलर का जो है क्या गार्बडाइन एक टाइप का कपड़ा होता है, जैसे सिल्क है, कॉटन है, गार्बडाइन कपड़ा होता है, उसका सूट मैं पहनता हूँ। एंड मैंने एक स्ट्रॉ हैट लगा रखी थी, एक टोपी लगा रखी थी, उस पर एक फैंसी सा हेड बैंड था, एक डोरी बंधी हुई थी उस पर। He was just like other men, he passed on the road. वो कहता है भाई मैं तो सबकी तरह हूँ, जैसे मेरे ऑफिस में और लोग जाते थे बिल्कुल मैं उनकी तरह हूँ। And he was not trying to escape from anything, और वो किसी चीज़ से नहीं भाग रहा था। ऐसा डिस्क्रिप्शन वो खुद का देता है कि भाई मैं सबकी तरह हूँ, मैं कुछ नहीं भाग रहा था। तो पर तुम्हें पता है ना, भाग के वो पहुंचता तो है थर्ड लेवल में। चलो अगला क्वेश्चन, ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है जो पिछले सालों में पूछे गए हैं। Why was the psychiatrist, what was the psychiatrist's reaction when Charlie told him about the third level? तो चार्ली कह रहा कि भाई थर्ड साइकेट्रिस्ट को जाके मैं पहुंचा हूँ थर्ड लेवल। तो वो क्या कहता है, वो ये नहीं कहता सीधा कि भाई तू पागल हो गया, साइकेट्रिस्ट लोग ऐसे बात नहीं करते हैं। वो कहता है ये ना वेकिंग ड्रीम विश फुलफिलमेंट है, वेकिंग ड्रीम, खुली आंखों का सपना, और उस खुली आंखों के सपने से तुम अपनी विश फुलफिल कर रहे हो, तुम अपनी इच्छाओं को पूरी कर रहे हो। और उसकी इच्छा क्या थी, भाई मैं ये ऑफिस जाना, ऑफिस आना, ये दुनिया दुख भरी दुनिया है, कितना दुख दर्द है इस दुनिया से, मैं दूर भाग जाऊँ। तो जो तुम इतना दूर भागना चाहते हो अपनी दुख भरी लाइफ से, तो इसलिए तुमने खुली आंखों से एक सपना देखा कि तुम भाई साहब थर्ड लेवल पे पहुंच गए, वहाँ ट्रेन की टिकट लेना चाह रहे थे वो तो मिली नहीं, तो ये तुम्हारी वेकिंग ड्रीम विश फुलफिलमेंट, तुम अपनी लाइफ से परेशान हो इसलिए। तो वो ये इसे कहता है उसका साइकेट्रिस्ट फ्रेंड कि you are unhappy with your life और third level was nothing but the product of his mind to run away from the reality. तुम्हारे माइंड का प्रोडक्ट है असलियत से भागने के लिए। Was the third level a medium of escape for Charlie? Why and why not? तुम बताओ क्या third level medium of escape था या नहीं? तो yes, Charlie was engulfed in trials and tribulations of life. Charlie सभी की तरह दुनिया में बहुत परेशान हो चुका था, काफ़ी लोग जैसे हो जाते हैं। So he created third level for himself to seek refuge in it. तो इसलिए उसने थर्ड लेवल क्रिएट करा जिससे वो वहाँ जाके, जैसे हम लोग कई बार कुछ चीज़ें ना इमेजिन करते हैं, हम किसी को बताएंगे नहीं, हम इमेजिनेशन चलती है हमारी, तो ये उसकी इमेजिनेशन का पार्ट था। It eased his ease मतलब राहत देना, उसकी टेंशन कम हुई ये सोच के, प्रेशर कम हुआ और उसे एक प्लेटफॉर्म मिला रिलैक्स करने का, ये थर्ड लेवल के, कि नहीं एक दुनिया है बहुत अच्छी जहाँ मैं जा सकता हूँ, वो ऐसे सोच के खुद को रिलैक्स करता था। What was Charlie's argument, argument when psychiatrist told him that stamp collection was a temporary refuge from reality? अब साइकियाट्रिस्ट कहता है उसका दोस्त उसको कि ये जो तुम इतने स्टैम्प कलेक्ट करते हो ना, ये भी रियलिटी से भागने का एक तरीका है स्टैम्प कलेक्शन। तो वो कहता है भाई ये तो कोई बात नहीं होती, लड़ पड़ता है उससे। क्यों लड़ता है? वो कहता है भाई मैं, मैं ठीक है भाई मैं पागल हूँ, मुझे दुनिया के सब दुख दर्द है, मैं भाग रहा हूँ रियलिटी से। प्रेसिडेंट रूजवेल्ट तो नहीं भाग रहे थे, वो तो इतने प्रैक्टिकल मैन थे, अमेरिका के प्रेसिडेंट थे रूजवेल्ट जी, कह रहा वो भी तो करते थे स्टैम्प कलेक्शन, वो भी रियलिटी से भाग रहे थे। मेरे दादाजी वो तो गेलिसबर्ग लियोनिस में मज़े लेते थे अपनी लाइफ के, कभी पार्टी ये चल रही है लेमोनेड पार्टी, ये घूम रहे हैं फिर रहे हैं, शाम को पंखे चल रहे हैं और बाहर बैठे हुए वेड़े में, वो जो होता है बैल्कनी में मज़े कर रहे हैं। उनको तो कोई रियलिटी से नहीं भागना था, ना वर्ल्ड वॉर वन हुआ था ना वर्ल्ड वॉर टू हुआ था, कोई टेंशन ही नहीं थी उनकी ज़िंदगी में, वो तो तब भी स्टैम्प कलेक्शन करते थे। तो ये स्टैम्प कलेक्शन वाली मत बात बोल भाई मेरे को तो कि स्टैम्प कलेक्शन भी मेरा रियलिटी से भागने का जरिया है। तो यही चीज़ वो उसको कहता है, ठीक है, कि उसके दादाजी भी करते थे, प्रेसिडेंट रूजवेल्ट भी करते थे, तो क्या सब भाग रहे थे रियलिटी से? Why is Grand Central Station compare to a tree? क्यों का चार्ली कहता है ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन ट्री है? क्योंकि है तो पागल ही है, ये कई बार खो जाता था अलग अलग रास्तों पे, कभी कहीं बहुत दूर पहुंचता था, कभी कहीं बहुत दूर, तो ऐसे लगता है ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन अपने टनल्स बना रहा है, जैसे वो अलग अलग सी फैंटेसी वो सीरीज़ वगैरह में दिखाते, ठीक है। जैसे वो स्ट्रेंजर थिंग्स में नहीं दिखाया था, नीचे वो टनल खुल गया था वो डेमोगॉर्गन वाला, वो वैसा समझ लो, ये ऐसा कुछ सोचता है। What is a first day cover? तो first day cover very important question है आपके एग्जाम के लिए। जब भी कोई न्यू स्टैम्प लॉन्च होता है तो स्टैम्प कलेक्टर्स उस स्टैम्प को एक एनवेलप पे लगा के अंदर खाली पेज रख के जो है खुद के एड्रेस पे मेल कर लेते हैं, जिससे वो स्टैम्प उन तक पहुंच जाए। बट चार्ली को जो फर्स्ट डे कवर मिलता है अपने कलेक्शन में, जो आज तक पहले कभी भी नहीं था, दादाजी के एड्रेस पे आया हुआ, उसके अंदर लेटर था स्टैम्प का। पता है ना, चैप्टर तो पढ़ा है, अरे नहीं पढ़ा तो जल्दी जाके विस्तास बुक के फ्लेमिंग, विस्तास बुक के वन शॉट से जल्दी जाके चैप्टर को पढ़ो, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक गिवन है। चलो आगे पढ़ते हैं हम।
Why did the booking clerk refuse to accept money? 2010 Delhi का है। देखो मैंने तो इतने प्रीवियस ईयर इंक्लूड करे हैं इसने, तो बुकिंग क्लर्क क्यों मना करते हैं हम पैसे नहीं लेंगे? तो बुकिंग तो बुकिंग क्लर्क ने रिफ्यूज कर दिया था मनी एक्सेप्ट करने को because Charlie had given him notes जो उसने दिए थे वो ओल्ड स्टाइल के नहीं थे। तो because the note Charlie had given him were not of old style, old style note नहीं दिए थे उसने, तो नए जमाने के नोट दे दिए थे। उस जमाने के नोट 1894 में थोड़ी चलते थे। So the clerk stared him and told him that ain't money mister, mister ये मनी नहीं है। और उसे लगता है कि चार्ली उसको जो है चीट करना चाह रहा है, तो वो जो है चार्ली फिर वहाँ से भाग जाता है, ठीक है। How did Charlie realise that, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है गाइस, ये इसको ध्यान से देखो। चार्ली को कैसे पता चलता है भाई मैं थर्ड लेवल पे पहुँच गया? तो चार्ली सबसे पहले देखा है ब्रास पिटॉन्स को, वो जो, जो है पान खा के जो वो स्पिट करते हैं ना, उसके लिए बड़े बड़े ब्रास के वो बर्तन रखे गए थे, वो देखता है। गैस लाइट देखता है, जो लाइटें थी वो बिजली से नहीं जल रही थी, गैस से जल रही थी। सब लोग एटीन नाइन्टीज़ की तरह ड्रेसअप हो रखे थे। इंजन जो था वो स्टीम इंजन था, फनल शेप वाला। और जब न्यूज़पेपर उठा के देखता तो पता चल जाता कि भैया 11 जून 1894 है, द वर्ल्ड वाला न्यूज़पेपर है, टिकट विंडो बहुत कम थी, और इससे उसे पता चलता है कि मैं कर गया हूँ टाइम टेबल, मैं पहुँच गया हूँ थर्ड लेवल पे। तो डिस्क्राइब करो थर्ड लेवल इन ब्रीफली, अपने आप बताओ मुझे थर्ड लेवल कैसा था इन द कॉमेंट सेक्शन। इस चैप्टर का कॉमेंट आपको करना है, you have to describe me the third level clearly in the comments, ठीक है। अब चलो, why did Charlie again wanted to go back to the third level? तो भाई चार्ली को गेलिसबर्ग इलिनॉइस जाके सेटल होना था क्योंकि उसे अपनी ये दुनिया पसंद नहीं थी, इसलिए वो वहाँ जाना चाहता था। और इसके लिए उसने अपनी बहुत सारी सेविंग्स को गिव अप करके पुराने ज़माने के नोट भी जेब में भर लिए थे अपने, कि जिस दिन मिला थर्ड लेवल वहीं ट्रेन लेके भाग जाऊँगा अपनी वाइफ को लेके, ठीक है। What preparation Charlie make to go to the Galesburg? तो भाई साहब यही है जो उसने जेब में पैसे भरे थे, तीन सौ डॉलर की जमा पूंजी को बदलवा लिया पुराने ज़माने के नोट से, और उसको जो है लेकर वो घूमता रहता था अपनी जेब में अपनी वाइफ के साथ कि भाई मैं थर्ड लेवल पहुंच जाऊंगा एक दिन। Do you think third level was a medium of escape, why and why not? तो येस में आंसर करना है इसका कि हाँ चार्ली दुनिया से परेशान था इसलिए येस वो उसका मीडियम ऑफ एस्केप था। Now the last question of today's ये वाला चैप्टर का, that modern world is full of insecurity, fear, war, worry, stress. What are the ways in which we attempt to overcome them? तो भाई यहाँ पे आपको एक बहुत अलग टाइप का वैल्यू बेस्ड टाइप का क्वेश्चन है ये। भाई दुनिया तो है ऐसी कि बहुत परेशानियाँ हैं, कुछ तरीके बताओ जिससे आप इस दुनिया में खुशियाँ ढूंढ सकते हो। तो म्यूजिक सुनो, हैप्पी रहो, बुक्स पढ़ो, दोस्तों से बातें करो, फ्रेंड्स से बातें करो और फैमिली के साथ टाइम स्पेंड करो, ट्रिप पे चले जाओ, ट्रैवलिंग कर लो, फिशिंग कर लो, गार्डनिंग कर लो, ये सब लिख देना ना कि अगर आपको टेंशन हो तो इस तरीके से आप अपना जो है टेंशन, ये मत लिखना कि रील स्क्रॉल कर लो इसके अंदर, ठीक है। तो कोई जेन्युइन चीज़ें दिखाना जिससे आप अपनी टेंशन रिलैक्स कर सकते हो, ठीक है। तो this is the correct answer, games खेलो, इससे आप अपनी टेंशन को रिलीज कर सकते हो, ठीक है। चलो अब आते हैं हम अपने नेक्स्ट चैप्टर पे, द टाइगर किंग। अब आते हैं सेकंड चैप्टर के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर, जहाँ पे हमें जो है पता चल जाएगा भाई इस वाले चैप्टर से तो बढ़िया, ये क्वेश्चन आने ही आने हैं ज़रूरी, ठीक है, पढ़ते हैं। पहला क्वेश्चन है हमारा टाइगर किंग का, what gave the astrologer greatest surprise of their life while they were studying the horoscope of the tenth day of a old prince. तो वही बता रहे, जब 10 साल के प्रिंस का हॉरोस्कोप भविष्यवाणी एस्ट्रोलॉजर पढ़ रहे थे तो उन्हें अपनी लाइफ का सबसे बड़ा सरप्राइज मिलता है। क्या सरप्राइज मिलता है? तो देखो, जैसे ही उन्होंने भविष्यवाणी करी कि ये बच्चा मर जाएगा, तो उनके सरप्राइज में क्या होता है कि 10 दिन का बच्चा, टेन डे ओल्ड बच्चा जो प्रिंस था, जो राजा था, वो बोल पड़ता है कि भाई मुझे बताओ मैं मरूंगा कैसे, ठीक है। तो उनको बहुत ज़्यादा सरप्राइज होता है ये सोच के कि एक तो दस दिन का बच्चा बोल पड़ा, ऐसा होता नहीं है। दूसरा इतना लॉजिकल सवाल कर रहा है कि भाई मरना तो सबने है इस दुनिया में, मरूंगा तो मरूंगा कैसे, ये बताओ, ठीक है। और जब वो बताते हैं उसको कि भाई टाइगर से मरोगे, तो दस दिन का बच्चा डरता नहीं और कहता है let the tigers beware. ये है इसका answer, you can read it. अगला question, why did the Maharaja ban tiger hunting in the state? Tiger की हंटिंग पे क्यों बैन लगवाते हैं? क्योंकि उन्होंने कहा टाइगर को सिर्फ मैं मारूंगा, tiger is my business only, किसी ने पत्थर भी फेंक दिया टाइगर पे तो देश निकाला कर दूंगा, तो मैं इसलिए मुझे हंड्रेड टाइगर्स की वो मुझे अपनी भविष्यवाणी पूरी करनी है, मुझे सौ के सौ टाइगर्स को किल करना है तो भी मैं जिंदा रहूँगा, तो इसलिए मेरे को टाइगर कल किल करने हैं सारे के सारे, कोई और नहीं करेगा, ठीक है। Describe the tiger king as completely self centred person. Important question. Obviously was a very self centred, very selfish kind of a person. ना ही उन्होंने अपनी जो है स्टेट पे ध्यान दिया, अपने राज्य पे ध्यान दिया, ना ही लोगों की जनता की मदद के लिए कुछ करा, ना ही अपनी वाइफ पे ध्यान दिया, ना ही अपने बच्चे पे ध्यान दिया। तो he was definitely self centred person. ना ही उन्हें कोई फ़र्क पड़ रहा था मासूम टाइगरों की जान लेकर, सौ टाइगर मार दिए उन्होंने, उन्हें कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा था, इतने सेल्फिश सेल्फ सेंटर्ड राजा था ये टाइगर किंग, ठीक है। How did Maharaja please a high ranking officer? तो आपको जैसे कि पता ही होगा कि एक बार हाई रैंकिंग ऑफिसर कहता है मेरे को जो है टाइगर हंटिंग पे ले जाओ, वो मना करते हैं, वो कहते हैं फोटो खिंचवा दो, ये मना कर देते हैं। तो फिर इन्हें डर लगता है कि वो हाई रैंकिंग ब्रिटिश ऑफिसर कहीं मेरे से मेरा राज्य ना छीन ले, तो ये उसको प्लीज़ करने के लिए जो है उनकी वाइफ को, जिनको दुर्राई सैनी कहा गया है, उनको 50 डायमंड की रिंग्स भिजवाते हैं कि ये इस डिब्बे में से कुछ चूज़ करके जो है हमें वापस कर देंगी बाकी की बाकी। बट वो भी बहुत लालचन होती है, वो क्या करती है पचास की पचास रिंग अपने पास रख लेती है और तीन लाख रुपए का उस जमाने में गाइस तीन लाख रुपए बहुत है, अभी भी इतने हैं तब तो सोच ही नहीं सकते तुम कितने थे। तीन लाख रुपए का बिल आ जाता है उनके सर पे, बट उनके खजाने में से निकलता है, वो कहते हैं कोई नहीं मेरी गद्दी तो बच गई, ठीक है। चलो अगला पढ़ते हैं question, what is reason for tiger king sudden decision to marry? तो वो क्यों डिसाइड करती है अमेरिका? तो in order to defeat the astrologers prophecy, जो एस्ट्रोलॉजर की प्रोफेसी थी ना कि तुम सौ टाइगर को मार दोगे तो मैं देखता हूँ कैसे, तो इसलिए उन्होंने गर्ल को मैरी करना चाहा क्योंकि उनके यहाँ पे तो टाइगर मिल नहीं रहे थे, सेवेंटी टाइगर मारने के बाद टाइगर मिलने बंद हो गए थे, तो इसलिए उन्होंने उसको बोला दीवान को कि भाई एक लड़की ढूंढो जिसके यहाँ पे बहुत टाइगर हो, उससे मैं अपनी शादी करूँगा, ठीक है। How did Diwan manage to arrange the hundred tiger for the Maharaja? Important question. तो वो क्या करता है, मद्रास का जो पार्क था, people's park in Madras, zoo में से बेसिकली टाइगर को लेकर आते हैं। जब महाराजा उन्हें थ्रेट करते हैं कि मैं तुम्हें भी जॉब से निकाल दूंगा, तो इसलिए वो जो है जू में से जाके एक टाइगर लाते हैं जिसको अपनी गाड़ी में ले लेकर आते हैं और वो टाइगर गाड़ी में से बाहर नहीं निकल रहा होता है तो उसे धक्के मार के बाहर निकालते हैं। तो इसलिए सून जो है ये सब ट्रबल्स उन्होंने फेस करे, ठीक है। चलो अगला, why was Maharaja so anxious to kill the hundred tiger? ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मैं रीड करके बताऊंगी। तो when Maharaja was barely ten day old, the chief astrologer had predicted that a tiger would be the cause of his death. तो चीफ एस्ट्रोलॉजर ने दस दिन के होने पे कहा था कि टाइगर से वो मरेंगे। When the Maharaja was twenty he killed one tiger. जब वो बीस साल के थे तो उन्होंने एक मार दिया था। When he asked this, उन्होंने कहा ठीक है भाई देख लो एक को मैंने मार दिया, मेरा क्या हो जाएगा। तो एस्ट्रोलॉजर ने कहा, the astrologer said that he would kill 99 tigers but he should be fearful of the 100 tiger. 99 मार सकते हो बट 100 टाइगर से बच के रहना। That was the reason why the Maharaja was so anxious to kill the 100 tiger, क्योंकि उन्होंने कहा था, एस्ट्रोलॉजर ने उन्हें चैलेंज कर दिया था कि देख, देख लेना कैसे तुम सौ टाइगर मारोगे, मैं खुद अपनी जॉब छोड़ दूंगा, अपना ये काम करना छोड़ दूंगा, इंश्योरेंस एजेंट बन जाऊंगा अगर तुमने सौवा टाइगर मार लिया। तो उस चैलेंज को अकम्प्लिश करने के लिए उन्होंने सौ टाइगर्स मारे, ठीक है। How did the tiger king meet his end? Very important question. तो टाइगर किंग का एंड मीट करना एक आयरनी थी, एक बिल्कुल उनके जो उन्होंने गलत काम करे उसका एक नतीजा था कि सौवें टाइगर को तो वो नहीं मार पाए थे, वो तो पता है ना तुम्हें, टाइगर सौवा टाइगर जो उन्होंने मारा था वो बेहोश हो गया था, गोली नहीं लगी थी, तो उसको हंटर्स ने मारा था। तो बेसिकली उन्होंने सौवा टाइगर मारा ही नहीं था। सौवा टाइगर आता है वो लकड़ी का टाइगर जो उन्होंने अपने बच्चे के जन्मदिन के लिए खरीदा था राजकुमार के, और उस टाइगर जो था वो लकड़ी का छोटा सा टाइगर था और वो ज़्यादा सुंदर बना हुआ नहीं था, उसकी क्राफ्टमैनशिप इतनी अच्छी नहीं थी, उसका एक तिनका चुभता है उनके हाथ में और उस तिनके से उनके जो पूरे हाथ में इन्फेक्शन फैल जाता है, ऑपरेशन होता है और वो मर जाते हैं, ठीक है। तो this was how जो हंड्रेड टाइगर था, एक लकड़ी के टाइगर ने उनको जो है बदला लिया अपना, ठीक है। सो अपने बाकी 99 टाइगर्स भाइयों का बदला लिया। तो विद this ये चैप्टर कंप्लीट होता है और बहुत सारे क्वेश्चंस इंक्लूडेड हैं। देखो जैसे मेरी स्लाइड में यहाँ मैंने मोस्ट इंपॉर्टेंट कवर करा दिया है, वो हम एग्जाम से पहले और भी पढ़ेंगे तो वो आप रेस्ट वीडियोस में पढ़ना, बट यहाँ बेस क्वेश्चन में बहुत बिल्कुल टू द पॉइंट क्वेश्चन मैं आपको प्रिपेयर करा रही हूँ। तो चलो चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
तो अब
अगले चैप्टर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पढ़ते हैं। ये बहुत है इंपॉर्टेंट एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, Vistas बुक का सबसे बढ़िया चैप्टर और सबसे इंपॉर्टेंट चैप्टर एनिमी है। और नेक्स्ट क्वेश्चन सबसे भयंकर वाले आएंगे, बढ़िया वाले आएंगे आपके on the face of it से। तो आने वाले दो चैप्टर ये जो आपके होंगे, यहाँ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की भरमार है, तो जरूर देखो इन्हें ध्यान से। एनिमी चैप्टर याद होगा, डॉक्टर सदाओ के घर के बाहर आता है एक अमेरिकन सोल्जर। उस समय पे जापान और अमेरिका का वॉर चल रहा था, वर्ल्ड वॉर टू की बात है। तो भाई ये उस अमेरिकन सोल्जर की वो बच्चा सा था, उसकी मदद करते हैं, उसे अपने घर में रखते हैं और डरते भी रहते हैं कि कहीं इन पे देशद्रोह का नाम ना लग जाए, बट फिर भी उस बच्चे की ये मदद करते हैं और उसे भगा देते हैं on the ground of humanity, क्योंकि इनमें इंसानियत बहुत ज़्यादा थी, तो ये उस बच्चे की मदद करते हैं, ठीक है। चलो पढ़ते हैं, समरी तो बताई दी मैंने। Who was Sadao, where was his house situated? तो सदाओ बहुत एक रिनाउंड जापानीज डॉक्टर थे, साथ ही के साथ में ये साइंटिस्ट भी थे। इन्होंने डिस्कवरी करी थी कि कैसे जो वुंड्स होते हैं, जो घाव होते हैं, उनको बिल्कुल इंटायरली क्लीन किया जा सकता है। इनका घर बीच के ऊपर सिचुएटेड था, ठीक है। चलो, what was dilemma? Dilemma मतलब होता है confusion. Did doctor Sadao face about the wounded American soldier? तो डॉक्टर सदाओ और उनकी wife found the wounded American soldier on the beach near their house. The soldier needed an immediate medical attention which doctor Sadao could give. उसे जल्दी से इमीडिएट मेडिकल अटेंशन की जरूरत थी, ऑपरेशन की जरूरत थी, जो डॉक्टर सदाओ दे सकते थे, वो एक डॉक्टर थे।
If doctor Sadao shelter the American soldier they could be arrested, but अगर वो अमेरिकन को घर ले जाते तो उनको अरेस्ट हो सकते थे। However if they handed the soldier to the police he would surely die. वो सोचते हैं पुलिस को देंगे तो मरेगा ही मरेगा। तो ये डिलेमा था कि भाई इसे बचाया जाए या ना बचाया जाए, ठीक है। चलो dis why did the servants decided to leave doctor Sadao? तो डॉक्टर सदाओ के घर को सर्वेंट छोड़ के क्यों चले गए थे? तो they were not in favour of keep American prisoner hidden in their house. वो नहीं चाहते थे कि उनका मालिक घर में एक अमेरिकन को छुपा के रखे, तो वो इसलिए जो है वो डरते थे कि भाई हमारे मालिक की भी जान खतरे में, छोटे छोटे बच्चे हैं इनकी, इनको पुलिस पकड़ के लेगी तो क्या होगा, तो इसलिए वो चले जाते हैं, ठीक है। हाँ, अब अगला क्वेश्चन आता है हमारा, why did the general overlook the matter of the enemy soldier? जब जनरल जो वहाँ के जनरल थे उनको जाके सदाओ सब बता देते मैंने अपने घर में एक अमेरिकन को रखा, मैं इलाज कर रहा हूँ, तो जनरल उस बात को टाल क्यों देता और कुछ क्यों नहीं कहता डॉक्टर सदाओ को? तो general had an attack and according to doctor Sadao he could not survive the second attack. तो भाई जनरल को एक हार्ट अटैक आया था और अगला अटैक वो नहीं झेल सकता था। So if doctor Sadao was arrested no other doctor was capable of performing the operation. तो उसे जनरल को पता था भाई अगर मैं डॉक्टर सदाओ को अरेस्ट करवा दिया तो मेरे सेकेंड अटैक अगर मुझे आ गया तो मुझे किसी और डॉक्टर पे भरोसा नहीं है कि मेरा इलाज कर देगा। So for furthering his selfish needs, तो अपने जान के लिए ही overlook the matter and promise to send his assassins. तो इसलिए वो अपनी जान को बचाने के लिए कहता है कि ठीक है मैं तुम अपने घर पे उसे रख लो, कोई बात नहीं है भाई, मैं तुम्हारे यहाँ पे कातिल भिजवा दूंगा, वो उसको मार देंगे। But he was so self absorbed, but वो जनरल अपने लिए बारे में ही इतना सोचते थे, अपने में इतने इंग्रॉस थे कि वो उन्हें भूल गए वो कि कातिल भेजने भी है, और डॉक्टर सताओ फिर उसको पीछे से भगा देते हैं। तो भाई अच्छा है ना, भूल गए, बच गया अमेरिकन वो, ठीक है। Why was doctor Sadao not sent with the troops? तो बताओ डॉक्टर सदाओ को ट्रूप्स के साथ वहाँ वॉर में क्यों नहीं भेजा गया था? Because जो जनरल था वो सेल्फिश था, उसे लगा कि कोई और डॉक्टर जो है मेरा ऐसा इलाज नहीं कर सकता जो डॉक्टर सदाओ कर सकते हैं, वो किसी को ट्रस्ट नहीं करता था, तो वो डॉक्टर सदाओ को रोक लेता है, ठीक है। अगला question, how did the general offer to help Sadao get rid of the American? तो आपको पता है उन्होंने कहा था कि मैं ना उसका मर्डर करवा दूंगा, ऐसा मर्डर कराऊंगा कि कोई आवाज़ आवाज़ भी नहीं आने की है, और ऐसा किलिंग होगी कि इंटरनल ब्लीडिंग से उसकी बॉडी में उसकी डेथ हो जाएगी और बॉडी भी डिस्पोज कर देंगे, कोई ट्रेस नहीं बचेंगे, जैसे वो जॉन विक में नहीं दिखाते वैसा सा कुछ मर्डर कर दूंगा मैं इसका, ठीक है। What was most remarkable instruction of American professor that Sadao had taken into his heart? तो भैया उनके जो अमेरिकन प्रोफेसर थे उन्होंने कहा था कि जो ह्यूमन बॉडी होती है ना, इसको तुम्हें परफेक्टली ट्रीट करना है। अगर आप एक डॉक्टर हो तो आपको ह्यूमन बॉडी को बहुत अच्छे से ट्रीट करना है। Sadao's anatomy professor used to thunder in his classes and remind his student that the biggest crime of a surgeon is poor knowledge in human anatomy. कि एक डॉक्टर को पूरी नॉलेज होनी चाहिए ह्यूमन एनाटॉमी की। He said if a surgeon operates upon a patient without perfect knowledge of the human body, it is equal to murder. कि पूरी प्रॉपर नॉलेज के साथ आपको अपने पेशेंट का इलाज करना चाहिए। Why did Sadao decided to let go of Tom. तो ऑब्वियसली जब असैसिन्स आ नहीं रहे थे तो वो सोचता है कि मैं क्यों ना खुद ही जो है इसको भगा दूं, क्योंकि दिन पर दिन उन्हें डर लग रहा था कि उन्हें पुलिस पकड़ने ना आ जाए इसे अपने घर में रखने के लिए। तो वो अपनी मदद खुद करते हैं, टॉम को भगा देते हैं, ठीक है। हाँ, अब ये लास्ट क्वेश्चन है आज के इस चैप्टर का। How was the plan of prisoners escape executed in the story? तो doctor Sadao was a man of considerate nature, काफ़ी अच्छे आदमी थे वो। He had given lease of life to the wounded enemy, उन्होंने उसको लाइफ दी, उन्होंने अपनी लाइफ को रिस्क करके उसको लाइफ दी। Instead of killing him after treatment, treatment के बाद उसको मार देने की जगह कि उसे पुलिस को डलवा दे। Doctor Sadao arrange for a boat, एक बोट अरेंज करी, food including to send enemy back to the nearby island. The man took the Korean boat and escape to freedom. वो वहाँ से कोरियन बोट लेके वो वहाँ से भाग जाता है, ठीक है, ठीक है। तो बाकी भी वाई क्योंकि 11 12 13 14 15 question slide is ready, वो बाद में करेंगे। ये to the point most important तो पक्के कर ही लो, ठीक है। अगले चैप्टर को पढ़ते हैं अब हम।
तो अब आती है अपने थर्ड चैप्टर पे, journey to the end of the earth, जिसको लिखा है तिशानी दोषी ने। तो भाई ये जो चैप्टर है ये बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है आपके एग्जाम के लिए, बट बच्चों को ना समझ में नहीं आता है, तो प्लीज़ पहले जाके विस्तास बुक में से इस चैप्टर का एक्सप्लेनेशन वीडियो देखो जिससे तुम्हें समझ में आए। बहुत बेहतरीन चैप्टर है। जैसे तुम आजकल बहुत सारे व्लॉग्स देखते हो ना, अलग अलग ट्रिप्स पे जाते हुए यूट्यूब पे, ये एक व्लॉग की तरह मानो इस चैप्टर को। इसमें आप जानोगे कि कैसे हमारी ऑथर जो अंटार्कटिका गई थी, अंटार्कटिका में उन्होंने क्या क्या देखा, क्या क्या महसूस करा। तो वेरी वंडरफुल चैप्टर, तो ज़रूर पढ़ लेना। So let's study. Describe the in brief writer's journey to Antarctica. तो भाई वो अंटार्कटिका जर्नी स्टार्ट होती है उनकी थर्टीन, ये याद करना है आपको, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है। Thirteen point zero nine degree north of the equator से, यानी कि मद्रास से शुरू करती हैं वो। She was on board on a Russian vessel named the Akademik Shokalskiy. वो एक रशियन जहाज पे बैठकर जा रही थी जिसका नाम था अकादमिक शोलास्की। और they had to pass through nine time zone, nine time zone cross करे। जैसे अमेरिका का हमारा टाइम बदला हुआ है, लंदन का हमारा टाइम बदला हुआ है, अलग अलग देशों का टाइम अलग हो जाता है। तो उन्होंने नाइन टाइम जोन्स क्रॉस करे, छः चेक पॉइंट, तीन समुद्रों को पार करा, तीन वाटर बॉडीज़ को, एंड एटलीस्ट मैनी इकोस्फेयर्स, अलग अलग इकोस्फेयर्स पार करके वो पहुँचती हैं। सौ घंटे ट्रैवल करके कार में, बस में, ट्रेन में और एरोप्लेन में और शिप में वो पहुंचती हैं फाइनली अंटार्कटिका, ठीक है। What unique opportunities does the Antarctica environment provide to the scientist? अब साइंटिस्ट के पॉइंट ऑफ व्यू से अंटार्कटिका क्यों बहुत ही यूनिक है? तो दो यूनिक है। First, it is simple ecosystem. तो देखो हमारा इकोसिस्टम ना बहुत डाइवर्स हो चुका है हमारे यहाँ का, बट जो अंटार्कटिका का इकोसिस्टम है वहाँ ह्यूमंस तो कभी गए नहीं, तो वहाँ पे नेचर बिल्कुल उसके प्रिस्टाइन फॉर्म में, प्रिस्टाइन मतलब प्योर फॉर्म में है, हमने वहाँ जाके छेड़खानी नहीं करी। तो इसलिए साइंटिस्ट को नेचर को समझने के लिए बहुत सिंपल वे में अंटार्कटिका बहुत हेल्प करता है। सेकेंड, it lacks biodiversity. हम लोग तो है नहीं ना वहाँ पूरी अपना बदतमीजी करने के लिए, उसको नुकसान पहुँचाने के लिए, हम तो यहीं बैठे बैठे अंटार्कटिका को नुकसान पहुँचा रहे हैं। तो इसलिए साइंटिस्ट को दबा हुआ जो अंटार्कटिका की ज़मीन है उसके नीचे से हमारी अर्थ की हिस्ट्री और फ्यूचर जानने के लिए बहुत कुछ मिल जाता है, ठीक है।
चलो, how is Antarctica different from the place you live in? कैसा अंटार्कटिका डिफरेंट है हमारी जगह से? तो ऑब्वियसली डिफरेंट है। अंटार्कटिका में कोई घर नहीं है, कोई मकान नहीं है, कोई पेड़, पेड़ तो चलो अलग बात है, कोई बोर्ड साइन बोर्ड्स नहीं है, कोई सड़कें नहीं बनी हुई, कोई स्ट्रीट लाइट नहीं लगी हुई, कोई बड़े बड़े मैगजीन्स के इश्तेहार वाले वो बोर्ड नहीं लगे हुए, एडवर्टाइजमेंट वाले बिल बोर्ड्स नहीं लगे हुए। तो डेफिनेटली जो है अंटार्कटिका इज़ डिफरेंट, ठीक है। तो चलो, if you want to study and examine Earth's past, present and future, Antarctica is a place to go. Comment. क्यों भाई अंटार्कटिका क्यों जाए अर्थ का पास्ट प्रेजेंट फ्यूचर पढ़ने के लिए, ये बताओ। बिकॉज गाइस अंटार्कटिका की जो ज़मीन है वो उससे कोई छेड़खानी नहीं करी गई है। अगर हम अंटार्कटिका की ज़मीन खोदेंगे तो उसमें half million year old carbon records है, और उन कार्बन रिकॉर्ड्स को अगर हम एक्सेस करते हैं तो उससे अर्थ का पास्ट प्रेजेंट फ्यूचर जाने में बहुत मदद मिलती है। दैट्स वाई, ठीक है। चलो, What is the impact of burning of fossil fuels on Antarctica? हम जो फॉसिल फ्यूल बर्न करते हैं उससे अंटार्कटिका पे क्या असर पड़ेगा? तो अगर हम फॉसिल फ्यूल्स बर्न करते रहे तो कार्बन डाइऑक्साइड जो है बहुत ज़्यादा इंक्रीज होगी, उससे ग्रीन हाउस गैसेस का इफेक्ट बनेगा और फाइनली उससे जो है ग्लोबल वार्मिंग बढ़ेगी। और ग्लोबल वार्मिंग होगी तो ग्लेशियर्स मेल्ट हो गए, अंटार्कटिका की बर्फ़ पिघल जाएगी, और अंटार्कटिका बर्फ़ पिघली तो भैया हम नहीं बचेंगे, ठीक है। How is Antarctica crucial element in debate of climate change? तो भैया अंटार्कटिका का क्लाइमेट हमें सही रखना है अगर हमें खुद को भी जिंदा रहना है तो, तो इसलिए हमें ग्लोबल वार्मिंग नहीं करनी है, ठीक है। चलो अब लास्ट क्वेश्चन पे चलते हैं हम अपने चैप्टर के। How was Gondwana different from today's world? Described it as given in the journey to the end of the world. तो गोंडवाना लैंड के बारे में कहीं ना कहीं आपको इस चैप्टर में बताया गया what is Gondwana land, ninth में हमने पढ़ा था दैट अर्थ पे आज के समय का जो आप मैप देखते हो कि ये एशिया है, ये South America, North America, Africa और ये ऑस्ट्रेलिया, पहले अर्थ हमारा ऐसा नहीं था, सुपर कॉन्टिनेंट हुआ करते थे, ये सारे कॉन्टिनेंट एक दूसरे के भाई ऐसे जुड़े पड़े थे, ये जॉइंट फैमिली की तरह। बट देन हमारे टेक्टोनिक प्लेट्स में मूवमेंट होती है और उससे क्या होता है, ये इस टाइप का आज के ज़माने का नक्शा बन जाता है। और उस नक्शे में क्या होता है, सारे भाई तो अलग अलग हो जाते हैं और सब पे आके पॉपुलेशन रहने शुरू कर देती है, हम लोग रहना शुरू कर देते हैं। बट एक भाई जो था ये पूरे कॉन्टिनेंट्स का वो था अंटार्कटिका, वो नीचे जाके पूरे अर्थ के नीचे जाके जम जाता है, जम जाता है लिटरली आइसी कोल्ड हो जाता है अंटार्कटिका। और अंटार्कटिका पे हम ह्यूमन जाके रह नहीं सकते, इतनी ठंड होती है। तो अंटार्कटिका आज बिल्कुल वैसा ही है जैसे पुराने ज़माने में गोंडवाना लैंड था। तो बाकी तो सब कॉन्टिनेंट्स में हम लोग रहना शुरू कर दिया हमने, हमने वहाँ पे तो लोगों को खुदाई करके चेक नहीं कर सकते ना, हमने इतना डिस्ट्रॉय कर दिया, पॉल्यूट कर दिया उसे। अंटार्कटिका अभी जो भाई था वो बिल्कुल पुराने जैसा सेम प्योर फॉर्म में है, तो इसलिए अंटार्कटिका बहुत इंपॉर्टेंट है अर्थ का फ्यूचर प्रेजेंट जानने के लिए। अर्थ में कार्बन रिकॉर्ड्स हैं इसके अंदर, और अंटार्कटिका की जो बर्फ़ है वो हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो इसलिए गोंडवाना लैंड अगर आप अंटार्कटिका जाओगे तो आपको फील होगा कि हाँ भाई एक ज़माना था जब ये डायनासोर वगैरह होते थे यहाँ पे and all that all that, ठीक है। इससे इस चैप्टर से ना ऐसे इन्फ्रेंस बेस्ड क्वेश्चन आएंगे कि तुम बताओ, ठीक है।
ठीक है, चलो।
How can visit to Antarctica be an enlightening experience, कैसा अंटार्कटिका जाना अच्छा क्यों हो सकता है? लोग कहते हैं हिल स्टेशन जाएंगे, यहाँ जाएंगे, वहाँ जाएंगे, अंटार्कटिका जाना बढ़िया क्यों हो सकता है? क्योंकि अगर हम अंटार्कटिका जाएंगे तो हम अर्थ का पास्ट प्रेजेंट फ्यूचर जानेंगे। वहाँ जाना हमारे नेक्स्ट जनरेशन के लिए बहुत अच्छा है क्योंकि उसे देखकर हम समझेंगे कि हमें ग्लोबल वार्मिंग को कंट्रोल करना है, क्योंकि उससे हमारा ही भला है, हमारी आने वाली पीढ़ियों का, बच्चों का भला होगा, ठीक है। तो चलो पढ़ते हैं अब अपना नेक्स्ट चैप्टर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है।
ओके गाइस, तो अब पढ़ते हैं अपना नेक्स्ट चैप्टर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है on the face of it. तो यहाँ पे हम डेरी और मिस्टर लैम के बारे में पढ़ा था, तो चलो इसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जानते हैं। तो पहला क्वेश्चन है who is Mister Lamb and how does Derry get into his garden. तो मिस्टर लैम एक ओल्ड मैन है who lived in a big house with a huge and beautiful garden. Okay, He had lost one of his leg due to a bomb explosion and it has now been replaced with a tin leg. तो एक लेग उनके टिन के, यानी कि वो भी जो है, अ, फिजिकली हैंडीकैप्ड है। To make people his friends, he kept the gates of his big garden always open. तो उनकी लाइफ की एक कहानी है कि वो चाहते कि उनके दोस्त बने, तो उन्होंने अपने गार्डन के गेट्स खोल रखे हैं। Derry was a 14-year-old boy who was low on self-esteem and liked to stay alone. तो डेरी एक बच्चा ऐसा था जिसकी सेल्फ एस्टीम बहुत जो है लो हो चुकी थी because of his burn face, और वो अकेला रहना चाहता था। Considering the garden to be empty, he jumped over the wall to hide away from the rest of the world. तो उसे लगा भाई यह गार्डन खाली है, यहाँ जाके छुप जाता हूँ, ठीक है। Why did Mister Lamb help Derry? Mister Lamb ने डेरी की हेल्प क्यों करी भाई साहब? तो Mister Lamb and Derry both were victims of physical impairment और डिफॉर्मिटी। तो भैया दोनों ही ना फिजिकल इम्पेयरमेंट के जो है, अ, अ, उन दोनों ने देखा, उनकी लेग नहीं थी, लोग उन्हें लेमी लैम चिढ़ाते थे, और डेरी को तो उसकी फेस की वजह से पूरी दुनिया बहुत ही ज़्यादा ऐसा फील कराती थी that he is good for nothing.
However,
Derry की तरह वो जो है अपनी लाइफ से परेशान नहीं होते, वो लाइफ को फुली इंजॉय करते हैं, और जो है वो डेरी को भी इसलिए मदद करते हैं कि अपनी लाइफ की तरफ जो देखने का पर्सपेक्टिव है अपना, उसको बदलो बेटा, ठीक है। Describe the theme of the play on the face of it. तो the play on the face of it की थीम ये है कि ये आइडिया लेकर आती है that people who have any handicap और physical impairment generally suffer from a sense of loneliness, कि जो लोगों को कोई भी टाइप की, अ, जो है फिजिकल इम्पेयरमेंट होती है तो वो लोग गाइस बहुत ना अपनी लाइफ में अकेलापन से जूझते हैं, मेंटल पेन से। और इट ऑल्सो सेज that कई बार हम जिन लोगों को जैसे देखते हैं ना वैसा हमें अपना नज़रिया नहीं बना लेना चाहिए। जैसे डैडी ये कितना प्यारा बच्चा है, वो क्या कुछ नहीं झेल रहा है। मिस्टर लैम, कुछ लोग उनसे डरते भी होंगे कि ये बूढ़ा सा आदमी अकेले रहता है, बट वो कितने अच्छे आदमी हैं दिल के, आप समझ चुके हो चैप्टर पढ़ के, ठीक है। In what sense is friendship between Derry and Mister Lamb fruitful? कितनी अच्छी रही दोस्ती। देखो भाई मिस्टर लैम की अनफॉर्चुनेटली डेथ तो हो गई एट ऑफ द चैप्टर में, बट उन्होंने डेरी जो इतना छोटा सा बच्चा है उसकी पूरी ज़िंदगी बचा ली। तो fruitful, uh, the friendship that flourish between Mister Lamb and Derry was indeed fruitful. Yes, बिल्कुल फ्रूटफुल थी। Mister Lamb's unending enthusiasm and zeal to live life despite all all help Derry change his outlook towards life. तो मिस्टर लैम ने जो कहा ना
कहने दो दुनिया को जो कह रही है, अपने आप को क्या कमरे में बंद कर लोगे। ब्यूटी एंड द बीस्ट को सोचो, तुम्हें जो है कोई लड़की पसंद ना करे तो तुम क्यों सोचते हो, तुम तो जो चाहोगे ना तुम किसी को पसंद करो, तुम अपनी लाइफ बनाओ, तुम ऐसा मत सोचो, तुम अपनी लाइफ को एंजॉय करो। गार्डन है, फ्रूट्स है, एप्पल्स है, पूरी दुनिया है तुम्हारे लिए, तुम कुछ भी कर सकते हो। और इसने डेरी को कॉन्फिडेंस और डेरी चेंज हो जाता है, ठीक है। People are insensitive to those who have disabilities, give instances from the story. तो यस, पीपल आर इनसेंसिटिव, ये हमने देखा, जैसे डेरी को दो लेडीज़ ने बोला कि ये ऐसा फेस है कि माँ खाली प्यार कर पाए। बच्चे जो है कई बार मिस्टर लैम को लीमी लैम लीमी लैम चढ़ाते थे, तो भाई उनकी फैमिली मना भी तो कर सकती थी, ऐसे बूढ़े अंकल को मत बोलो। तो कई बार लोग बहुत ज़्यादा इंडिफरेंट, बहुत बदतमीज़ी से पेश आते हैं किसी हैंडीकैप्ड या फिजिकली इम्पेयर्ड लोगों के साथ, उन्हें खुद उस समय एहसास ना हो, बट ये करना बहुत गलत होता है। If you were to give in a chance to different, if you were to give a different ending to the story of the on the face of it, ये पूरी इंटायर सिलेबस का सबसे प्यारा क्वेश्चन मुझे लगेगा अगर आ जाए आपके एग्जाम में, कि अगर आपको जो है आ, हम आपको एक पावर दे दे कि आप on the face of it की स्टोरी की एंडिंग बदल दो तो आप कैसे रखोगे। तो एंडिंग ऑफ द स्टोरी मेरे अकॉर्डिंग होनी चाहिए और आप सभी के अकॉर्डिंग होनी चाहिए। On the face of it जो है वैसे बहुत सैड है, डेथ हो जाती है मिस्टर लैम की, बट हमारे ओपिनियन में होनी चाहिए, ब्यूटिफुल होनी चाहिए, इसकी ट्रेजिक एंडिंग नहीं होनी चाहिए। In the end Derry should have saved Mister Lamb from falling by holding the ladder at the last moment, कि ऐसा हो कि भाई सीढ़ी गिर रही हो और मिस्टर लैम को डेरी जो है सीढ़ी पकड़ के बचा ले। This would have given him a message of hope, और इससे उसको और अच्छा मैसेज मिलता कि हाँ, और उसे उम्मीद मिलती कि भाई और मिस्टर लैम उसके साथ में होते, ठीक है। How does Derry interpret the fairy tale Beauty and the Beast, what does he feel about himself. तो ब्यूटी एंड द बीस्ट के बारे में डेरी क्या सोचता है, तो Derry knows the theme of fairy tale, Derry को थे, उसकी फेरी टेल की थीम पता है that inner beauty of a person से प्यार करना चाहिए। However Derry considers it to be imaginary, Derry कहता है ये इमेजिनरी है, मेरे को तो कोई किस कर देगा तो मैं तो मेरा फेस ठीक नहीं हो जाएगा ना, बीस्ट हो गया होगा भैया प्रिंस में कंफर्म uh, जो है ट्रांसलेट ट्रांसफॉर्म मैं तो बिल्कुल नहीं होऊँगा ना। तो for him appearance is everything, उसके लिए अपीयरेंस सब कुछ थी, ठीक है। How does Mister Lamb keep himself very busy, important question है, इसे मार्क कर लो बिल्कुल। तो मिस्टर लैम अपनी लाइफ में लोनली थे बट वो इंजॉय करते थे, बाहर अपने जो है गार्डन में आके वेदर्स को एंजॉय करके, क्रैब एप्पल से जेली बना के, लोगों से बातें करके। Why does Mister Lamb leave his gates open? तो बेसिकली गाइस कहीं ना कहीं मिस्टर लैम अपने गेट इसलिए खोल के रखते थे क्योंकि वो चाहते थे कि कोई भी जो है स्ट्रेंजर उनके गार्डन में आ जाए, और वो क्योंकि वो किसी से डरते नहीं थे, वो नए दोस्त बनाना चाहते थे, ठीक है। What qualities of Mister Lamb attracted Derry? तो मिस्टर लैम एक बहुत ही प्यारे इंसान थे, वो सैडनेस और नेगेटिविटी से भरे हुए बिल्कुल नहीं थे, ठीक है। वो जो है फिजिकल इम्पेयरमेंट को जो है परेशान नहीं होने देते थे खुद को, तो इसलिए डेरी को एक सोर्स ऑफ इंस्पिरेशन लगते हैं Mister Lamb. What does Derry's mother think of Mister Lamb? तो डेरी की मम्मी को क्या लगता था डेरी की मदर को लगता था कि मिस्टर लैम जो है एक अच्छे इंसान नहीं है। She thought he was not a good man and she did not want her son to remain in touch with him for any purpose. वो कहती है उनके से बात नहीं करनी, कुछ भी हो जाए, ठीक है। How does Mister Lamb try to remove baseless fear of Derry? कैसे उन्होंने हेल्प करी? तो Mister Lamb tries to remove baseless fear of Derry by telling him that nothing in this world is worthless, that it deserve to be considered as trash. तो वो कहते हैं दुनिया में कुछ ऐसा नहीं है कि वर्थलेस है, तुम खुद को क्या कह रहे हो, मैं तो कह रहा हूँ ये वीड गार्डन के भी जो ये जंगली पौधे हैं ये भी वर्थलेस नहीं है। Even weed have their own value. He advises Derry to ignore people's comment. बेटा पीपल के कमेंट को इग्नोर मारो, ये इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन, याद रखो, इसकी लाइन्स याद करो। वो कहते हैं लोगों को इग्नोर मारो और ब्यूटीफुल चीज़ों की तरफ देखो। He tells him to hear only to those thing that are worth it, सिर्फ वो सुनो जो अच्छा है। And this is the attitude that matters, वो उसको ऐसा समझा देते हैं, ठीक है।
क्वेश्चन
है आपके लिए, what is the bond that unites the two Mister Lamb and Derry? क्या एक ऐसा बॉन्ड है जो को दोनों इंसानों को पास लेकर आया? तो it is physical disability, कि मिस्टर लैम जो है लंगड़े हैं और डेरी का फेस हाफ बर्नड है, ये उन दोनों को पास लेकर आया क्योंकि मिस्टर लैम उसको जो है, अ, एम्पथाइज कर पा रहे थे, वो समझ पा रहे थे डेरी आज क्या झेल पा रहा होगा, और वो बहुत बड़े हो चुके थे, ओल्ड थे अब, तो वो डेरी को बहुत अच्छे से समझा पाते हैं। Although both face the same problem, there is a vast difference in the attitude. Mister Lamb को भी लोग चढ़ाते हैं, बात नहीं करते, डेरी को भी वही हो रहा था, बट दोनों का उस प्रॉब्लम की तरफ एटीट्यूड बिल्कुल डिफरेंट था। मिस्टर लैम उसको बहुत ही लाइटली ले रहे थे और वो अपनी लाइफ को अच्छी चीज़ों की तरफ देखते थे, भाई डेरी उन्हीं बुरी चीज़ों से सराउंड हो चुका था। तो इसलिए जो मिस्टर लैम है उसकी लाइफ में एक अपर हैंड की तरह काम करते हैं, यानी कि वो उस बच्चे की मदद करते हैं, जस्ट लाइक गॉड जिसने उसे जो है इंस्पिरेशन दी उस छोटे बच्चे को अपनी ज़िंदगी जीने की, वरना उसका तो मन करता था मैं किसी से ना मिलूँ, मैं बाहर ही ना निकलूँ, लोग मुझसे दू-, जो है दूर रहूँ मैं, और कहीं ना कहीं वो ऐसा सोचता था मेरी लाइफ है ही क्यों, तो वो सब मिस्टर लैम बदल देते हैं। Now one homework question for you जो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताओगे, how did Mister Lamb change Derry's life? कुछ भी वर्ड में अपना बना के लिखो कैसे बदली, तो उन्होंने इंस्पिरेशन दी, उसे मोटिवेट करा, तो एग्जाम्पल्स देने पड़ेंगे। इसमें क्या बताया, ब्यूटी एंड the beast का एग्जाम्पल, वो आदमी जिसने अपने आप को कमरे में बंद कर लिया था उसका एग्जाम्पल, अच्छी चीज़ों को सुनो उसका एग्जाम्पल, वीड्स का एग्जाम्पल, सब देके बताना, ठीक है। चलो अब पढ़ते हैं लास्ट चैप्टर की मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है मेमोरीज ऑफ चाइल्डहुड, और उसके साथ विस्तास का भी बेस हो जाएगा clear with the base questions. तो चलो पढ़ते हैं आखिरी चैप्टर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। हैं आखिरी चैप्टर के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है मेमोरीज ऑफ चाइल्डहुड। डन। तो how did Zitkala Sa find the eating by formula hard trial? तो ईटिंग बाय फॉर्मूला क्या था इस चैप्टर में? तो जिस तरीके से ज़ितकाला सा ने बताया कि स्कूल के पहले दिन पे घंटियाँ बज रही थी और हर घंटी का मतलब था you have to do a certain movement, तो वो उनके लिए ईटिंग बाय फॉर्मूला था। She did not know what to do when the various bells were tapped and behaved unlike others. तो पहली घंटी बजी, बच्चों ने चेयर निकाली, वो चेयर पे बैठ गई, तो वो उनसे डिफरेंट बिहेव कर रही थी। When the first bell rang, पूरा आपको बताना है, when the first bell rang, rang, she pulls out her chair and sat in it.
As she saw others were standing, सब तो खड़े हुए थे। She looked shyly around to see how chairs were used. When the second bell was sounded, she had to crawl back into her chair. तो जैसी वो चेयर से खड़ी होती है दोबारा सेकंड बेल पे बच्चे बैठ जाते हैं, उन्हें भी बैठना पड़ता है। She looked around when a man was speaking at the end of the hall. फिर वो देखते हैं एक आदमी एंड ऑफ द हॉल में बोल रहा था, वो प्रेयर कर रहा था। She, uh, then she dropped her eyes when she found the pale face woman staring at her. तो वैसे वो एकदम से डर के अपनी आंखों को नीचे कर लेती जब उन्हें दिखता है कि वो जो पेल फेस वुमन थी उन्हें घूर रही थी। After the third bell other started eating but she began to cry. जब तीसरी बेल बजे सबने ऐसे खाने शुरू कर दिया रोबोट्स की तरह, तो उन्हें तो रोना ही आ जाता है डर के मारे। Why was Zitkala-Sa in tears on her first day in the land of apples? तो अपने स्कूल में पहले दिन उन्हें क्यों रोना पड़ा? क्योंकि उनके जो बाल थे उनको कट कर दिया गया था और उनके ट्रेडिशन में, उनके कल्चर में बाल कट करना एक बहुत ही ज़्यादा शर्मिंदगी की बात थी। सिर्फ कायर लोग या वो लोग जो किसी का दुख मना रहे होते थे, शोक मना रहे होते थे, उनके बालों को जो है कट कर दिया जाता था। ठीक है, तो इसलिए वो टीयर्स में थी। How did Zitkala-Sa try to prevent shingling of her hair? तो उन्होंने कहा था कि ठीक है तो ये काटना चाहते होंगे हमारे बाल, बट मैं तो प्रोटेस्ट करूंगी, मैंने यही अपने कल्चर से सीखा है, मैं अपने घुटने नहीं टेकूंगी इनके सामने। तो to escape from her hair being cut, Zitkala-Sa crept upstairs unnoticed. तो वो अपने हॉस्टल में जो है एक जगह पे ऐसे, अ, जो है सीढ़ियों से चढ़ के जाती हैं जहाँ आसपास में कोई नहीं था। She enters a large room, एक बड़े कमरे में जाती है एंड वहाँ एक बेड के नीचे जाके छुप जाती है। However she was ultimately found, but वहाँ पे भी उन्हें ढूंढ लिया जाता है एंड वॉज ड्रैग्ड आउट, उन्हें बाहर निकाला जाता है और डाउन स्टेयर्स यानी कि जहाँ पे था लेके जाया जाता है, वहाँ पे उनके बालों को कट कर दिया जाता है। ठीक है, describe the experience Bama had on her way back home which made her feel sad. तो आपको ये बताना है कि भाई बामा का क्या एक्सपीरियंस था। तो चलो अभी तो ये क्वेश्चन बाद में करेंगे, पहले ज़ितकालासा की कंप्लीट करते हैं। I felt sinking the floor says Zitkala-Sa, when does she feel so. तो उन्हें कब ऐसा लगता है कि मुझे लगता है मैं, मैं ज़मीन में गड़ जाऊँ, ऐसा कब उन्हें लगता है? तो बेसिकली जब उनके शोल्डर्स पे उन्होंने एक रैप यानी कि एक शॉल टाइप ओढ़ रखी थी ठंड से बचने के लिए, तो भाई उन्होंने या फिर उन्हें थोड़े शर्म आ रही होगी तो उन्होंने जो भी उस समय पे पहन रखी हो, तो उनके जो है ऐसी शॉल बिना उनसे पूछे ऐसे उनके कपड़ों पे से उतार ली जाती है ऊपर से शॉल। तो वो शॉल जब हटाई जाती है तो उन्हें बहुत ज़्यादा शर्म आती है और उन्हें ऐसा लगता है कि कितने बदतमीज़ लोग हैं ये कि एक बार कह भी सकते थे मुझे, मैं खुद उतार देती, ऐसे शॉल उतार ली गई तो उन्हें बहुत बुरा फील हुआ। ठीक है, What did Judewin tell Zitkala-Sa, how did she react to? तो जुडिविन जो है बताती है, उसको थोड़ी बहुत इंग्लिश आती है, दैट उसने सुना है दैट जो है बच्चों के बाल कट कर दिए जाएंगे। तो ज़ितकालासा उसको रिप्लाई करती है that she will fight and she will resist it. वो पहले फाइट करेगी, वो जो है ऐसे अपने बाल नहीं कटवा लेगी। ठीक है, चलो अब हम चलते हैं अपने बामा के क्वेश्चन पे। What made Bama laugh at the sight of elderly man holding over the parcel to the landlord at threshing field? What was his brother's reaction? तो इससे आपके पूरा चैप्टर का एक तरीके से समरी भी हो जाएगी और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का बहुत सारा आपका एक आपको पता चल जाएगा आइडिया ऐसा होने वाला है।
तो पूरे चैप्टर में आपका सबसे मेन इंसिडेंट यही है कि बामा उन अंकल को देखती है कि वो ऐसे जो पैकेट था, जो जो है पाउ, पन्नी थी बेसिकली हम कहेंगे अगर हिंदी में तो, तो वो जो उसको ऐसे पकड़ रखा था उन्होंने उसकी स्ट्रिंग से, डोरी से। अब उन्होंने ऐसा क्यों पकड़ रखा था, वो ऐसे ऐसे उसको चल के चल रहे थे। तो बामा को बहुत फनी लगता है, बामा उसे कॉपी करने की कोशिश करती हैं। वो देखती है कि वो उस लैंडलॉर्ड को जाके देते हैं, वो वड़ाई निकाल के खा लेता है, वो बैठा हुआ था सड़क के किनारे। वो अपने भाई को ये सब बताती है तो भाई को बिल्कुल हंसी नहीं आती। तो उनके भैया बताते हैं कि वो जो है लैंडलॉर्ड वो अपर कास्ट का था और वो जो है आ, ऐसा सोचता है कि अगर वो जो है उनके जो एल्डरली अंकल जो हैं, जो उनकी जो है कास्ट के, अगर वो उसको पैकेट को टच कर देंगे तो वो पॉल्यूटेड हो जाएगा। तो वो अनटचेबिलिटी जो है पहली बार बामा ने अपनी आंखों के सामने देखा था।
का
जब उनके उसको रियलिटी पता चली तो कह रही मुझे बहुत बुरा लगा और उन्हें बहुत ज़्यादा इमोशनली इतना वो फील करती है ऐसा कि क्यों ऐसा जो है वो उस इंसान ने करा, अपने आप बड़ा ही ले आता अपने लिए खाने के लिए, और क्यों हम लोगों को उनकी ऐसे लिए उनके लिए ऐसे छोटे छोटे काम करने पड़ रहे हैं जाके। ठीक है काम करें हम अपना थ्रेशिंग होल्ड पे काम करें और पैसा कमाएं, ये सब बातें हमें क्यों माननी पड़ी, ऊपर से इतना ज़्यादा डिसरिस्पेक्टफुल बिहेवियर झेलना पड़ा है, तो वो परेशान होती हैं। ठीक है, तो यही बताना है। Bama saw an elderly man of a society carrying a very small and light parcel with snacks to the landlord. The way the man held the parcel with its string, the special respect the man showed towards the parcel and the way he offered it to the landlord without supporting it from the bottom made Bama laugh. She thought he was making a joke by carrying the packet in a child. उन्हें लगा वो तो मजाक कर रहे हैं अंकल ऐसे पकड़ के। But when she narrated the incident to her brother, he was not amused and told her that people of their caste were considered untouchable and that is why the elder carried the packet by its string.
हुआ था। तो
ठीक है, which words of her brother made deep impression on Bama's life? तो Bama's brother had told her that because they were born in a particular caste, they were stripped of all honor and dignity. कि जो इस कास्ट में वो पैदा हुए इसकी वजह से उनको रिस्पेक्ट नहीं किया जा रहा है by other people. For them only way to get their due respect was to make progress by studying hard. तो वो कहता है कि तुम्हें रिस्पेक्ट चाहिए, तुम्हें इस सोसाइटी में रिस्पेक्टफुली रहना है अभी, तो बेटा बहुत अच्छे से मन लगाकर पढ़ाई करना। Bama took her brother's word. Bama अपने भाई की बातों को जो है पक्का कर लेती हैं, वेरी सीरियसली पढ़ाई करती हैं और क्लास में फर्स्ट आती हैं और तब उनके सभी दोस्त बनते हैं। ठीक है, now last question of this chapter and in this entire book, Vistas book का आखिरी क्वेश्चन पढ़े हैं बेस क्वेश्चन सीरीज का। तो what is common between Zitkala-Sa and Bama? Bama and Zitkala-Sa के बीच में कॉमन क्या है? तो both Zitkala-Sa and Bama had experience discrimination in their childhood. उन्होंने डिस्क्रिमिनेशन चाहा अपने चाइल्डहुड में। When Zitkala-Sa had been a victim of oppression at the hands of white, white लोगों ने उनके ऊपर ऑपरेशन करा कि जो अमेरिकन थे उन्होंने क्या करा, उनको उनका कल्चर नहीं फॉलो करने दिया। वहीं पे Bama felt and experience untouchability early in life for being born in a Dalit. ठीक है, तो वो अनटचेबिलिटी को एक्सपीरियंस करती हैं। दोनों ने ही अपनी चाइल्डहुड की वो मेमोरीज बताई है जो कहीं ना कहीं बहुत ही ज़्यादा आप कह सकते हो कि उन बच्चियों के लिए दुख भरी रही होंगी जान के, बट then you know उन्होंने अपनी लाइफ में बहुत कुछ बहुत अचीव करा through the power of education, ठीक है। तो विद this ये आपका कंप्लीट होता है। बाकी ये जितने भी क्वेश्चन है आगे हम पढ़ते रहेंगे जब तक आपका एग्जाम नहीं आता। मैं तुम्हें ऐसा प्रो कर दूंगी कि कोई भी क्वेश्चन आ जाए you will be fully prepare, ठीक है। तो विद this एक बात बताना चाहूँगी, आपने ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देख लिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कितने देख लो फ़ायदा नहीं होगा जब तक चैप्टर टिप्स पे यहाँ दिमाग में नहीं होगा, ठीक है। एक एक लाइन पता हो कब क्या कैसे हुआ था, तो वो मैं सब पढ़ाती हूँ, रीड भी करने की जरूरत नहीं है, एनसीईआरटी सब बोल के ऐसा दिमाग में बसा देती हूँ। तो उसके लिए फ्लेमिंगो बुक का वन शॉट देखो, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मैंने, विस्तास का देखो, पोएम का देखो, प्रिपेयर होगे इंग्लिश एग्जाम के लिए तबाही मोड में और लाओगे बढ़िया नंबर सौ में से सौ, और मुझे होगी तब बहुत ज़्यादा खुशी। तो मेरे सारे भाई बहन ज़रूर देख लो तीनों वन शॉट्स को, डिस्क्रिप्शन में जाओ अभी देखो, अगर क्वेश्चन पढ़ लिए तो, नहीं देखे तो अभी देखो, शेयर कर देना अपने सारे दोस्तों के साथ इन बेस्ट क्वेश्चन सीरीज को भी और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सीरीज को भी और इंग्लिश के सभी चैप्टर्स के जो है वन शॉट को भी अगर हो सके तो। तो मैं चलती हूँ, बाय बाय, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। So stay tuned for the next video.